Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. I am JP Malik before you. जमीन की चकबंदी, लैंड कंसोलिडेशन, ये क्या होता है? देखिए, जब भी जमीन आबादी बढ़ती है, जमीन के हिस्से होते चले जाते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ जाती है जमीन, तो उस भूमि पर खेती करनी, नलाई, कटाई, बुआई, ये काम मुश्किल हो जाते हैं, क्योंकि छोटे छोटे टुकड़े जब ज़मीन के हो जाते हैं तो फिर सरकार उसकी चकबंदी करती है कि छोटे टुकड़ों से एक बड़ा टुकड़ा बना देना। जैसे ये एक रेजिडेंशियल विलेज है, उसका एरिया है ये, और ये जो है लाल डोरा है। लाल डोरे का मतलब है लाल डोरे के अंदर रेजिडेंशियल गांव के लोग रहते हैं, और ये पूरा गांव का एग्रीकल्चर ज़मीन है, पूरा एक सजरा है। तो होता क्या है, जब ज़मीन के टुकड़े छोटे छोटे हो जाएं तो सरकार, जो हमारी सरकार है या कोई भी सरकार है, वो देखती है कि छोटे टुकड़ों से मशीनरी का यूज़ नहीं हो सकता, उत्पादन कम होता है, किसान की इनकम कम होती है, मशीनरी उसमें यूज नहीं हो पाती, तो आय में बढ़ोतरी नहीं होती जब छोटे छोटे टुकड़े, तो वो सरकार एक चकबंदी लाती है, लैंड कंसोलिडेशन। तो लैंड कंसोलिडेशन का इसलिए ज़रूरी है कि छोटे टुकड़ों को बड़े टुकड़ों में बदलना, उसी को चकबंदी कहते हैं। चकबंदी मतलब खेतों का बंद इकट्ठा कर देना। तो ये इसीलिए ज़रूरी है कि क्योंकि अगर छोटे छोटे टुकड़े रहेंगे तो खेती करने में दिक्कत आती है, उत्पादन घट जाता है, किसान की इनकम घट जाती है, उसमें मशीनरी का यूज़ कम होता है। तो फिर कैसे ये की जाती है? सबसे पहले सर्वे किया जाता है। सर्वे और सर्वे के साथ साथ विज्ञापन के, टीवी में विज्ञापन दिया जाता है। एक सरकार जो है एक ड्रोन के माध्यम से आजकल बड़ा आसान हो गया है कि पूरी ज़मीन की वैल्यू लगाई जाती है। वैल्यू कैसे लगाते हैं? जैसे अच्छी, सबसे अच्छी भूमि सौ पैसा, फिर अस्सी पैसा, फिर साठ पैसा और चालीस पैसा अगर ज़मीन कम है, मतलब कम उपजाऊ है, तो और इस तरह ये ज़मीन की वैल्यू लगा करके सर्वे करके, और जैसे ये ए आदमी है, ए किसान है, और इसकी ज़मीन एक यहाँ है, एक यहाँ पर, यहाँ पर है, तो एक ये है, तीन टुकड़ों में है, और ये कोई हाईवे है, तो ये किया जाएगा कि अगर किसी की जो जैसे बी की ज़मीन हाईवे के नज़दीक है, इसकी वैल्यू ज़्यादा लगेगी तो इस तरह वैल्यू लगा करके एक जैसे अब ये ए की तीन जगह है, इसको एक टुकड़ा हो सकता है यहाँ इसको एक टुकड़ा दे दिया जाए, एक ही कंसोलिडेट करके। इसी तरह बी तो सबसे पहले सर्वे होता है, वो एडवर्टाइजमेंट आती है टीवी के माध्यम से, और फिर इसमें देखो दो तरह की चकबंदी होती है, या तो वॉलेंट्री जो गाँव का प्रधान है, सचिव है, ये सारे मिल करके, पंचायत मिल करके अपनी एक एप्लीकेशन दे करके अपने एरिए का चकबंदी करा सकते हैं। अगर वो सबसे अच्छी रहती है क्योंकि उसमें डिस्प्यूट कम होते हैं। दूसरी चकबंदी कंपलसरी गवर्नमेंट करती है तो उसमें थोड़ा सा झगड़े झंझट ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी है। इसी को चकबंदी कहते हैं कि एक जगह कैसे ज़मीन को लाया जाए, इसमें कौन सी ज़मीन को छोड़ा जाता है। देखिए, कुछ ज़मीन होती है जो बाढ़ में रहती है, कटाव वाली ज़मीन है जहाँ पानी का ठहराव बना रहता है, और कुछ ज़मीन जैसे वहाँ पर उपजाऊ नहीं है, बंजर भूमि है, या फिर कभी थोड़ा बहुत दो से पाँच परसेंट ज़मीन रखी जाती है ताकि गांव के खेल कूद, पंचायत घर इत्यादि के लिए भी रखी जाती है। तो ये कटौती की जाती है कुछ ज़मीन में। तो इस तरह चकबंदी की जाती है। चकबंदी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये भी है कि देखिए, चकबंदी जब हो जाती है तो इनकम किसान की बढ़ती है, उसमें मशीनरी का यूज़ होता है। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि कुछ दबंग लोग ज़मीन को हड़प लेते हैं, कब्जा कर लेते हैं नाजायज़, तो वो ज़मीन पकड़ में आ जाती है सरकार के। तो ये था चकबंदी। चकबंदी क्यों ज़रूरी है, उसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे की जाती है। तो have a nice day, thank you.